Cancer एक ऐसी बीमारियों में से एक है जो व्यक्ति को शारीरिक और मानसिक रूप से कमजोर कर देती है। कैंसर उन बीमारियों में से एक है जो धीरे धीरे फैलता है। बॉलीवुड की खूबसूरत और लाखों दिलों पर राज करने वाली एक्ट्रेस sonali bendre भी इस रोग से जूझ रही है। इस बात की जानकारी खुद सोनाली ने ट्वीट करके दी। फिलहाल सोनाली न्यूयॉर्क में अपना इलाज करवा रही है। इससे पहले भी कई सेलिब्रिटीज इस भयानक बीमारी से लड़ चुके हैं। आइए हम आपको बताते हैं कौन है वो celebrities. Irrfan Khan. Bollywood actor Irrfan Khan इन दिनों न्यूरो एंडोक्राइन कैंसर से अपनी जंग लड़ रहे हैं। इरफान भारत से दूर लंदन में इस गंभीर बीमारी का इलाज करवा रहे हैं। इरफान की कैंसर से जंग जारी है। हाल ही में इरफान ने अपना दर्द बयां करते हुए अपनी बीमारी को लेकर एक पत्र लिखा था, जिसके बाद बॉलीवुड हस्तियों ने Irrfan Khan के जल्द स्वस्थ होने की कामना भी की। Yuvraj Singh. Indian cricket team के खिलाड़ी युवराज सिंह उन नामों में से एक है जो कैंसर जैसी बीमारी से लड़ चुके हैं। 2011 विश्व कप जीतने के बाद युवराज को प्लेयर ऑफ the tournament का नाम दिया गया था। टूर्नामेंट के खत्म होते ही युवराज सिंह अपने फेफड़े के कैंसर के इलाज के लिए अमेरिका चले गए और मार्च 2012 में वो ठीक होने के बाद भारत लौट आए। अनुराग बासु। एक और अविश्वसनीय बॉलीवुड की कैंसर की कहानी लेखक निर्देशक अनुराग बासु की है। अनुराग ब्लड कैंसर से ग्रस्त थे। डॉक्टर्स ने उन्हें ये तक कह दिया था कि वो इस बीमारी के साथ केवल 3 महीने तक ही जीवित रह पाएंगे, लेकिन अनुराग ने हार नहीं मानी और वो 3 साल तक अपनी इस बीमारी से लड़ते रहे और सफल भी हुए। अब वो पूरी तरह से ठीक है। मनीषा कोइराला। एक्ट्रेस मनीषा कोइराला भी कैंसर से लड़ चुकी है। उन्होंने न्यूयॉर्क में लगभग 2 साल तक अपनी इस बीमारी का इलाज करवाया और उसके बाद वो एकदम ठीक हो गई। आपको बता दें, chemotherapy के दौरान भी मनीषा ने फिल्मों के लिए शूटिंग बंद नहीं की थी। मुमताज। 60 और 70 के दशक की एक्ट्रेस मुमताज भी कैंसर का शिकार हो चुकी है। 54 वर्षीय बॉलीवुड एक्ट्रेस मुमताज को ब्रेस्ट कैंसर हो गया था, जिसके बारे में उन्हें काफी देर से पता चला। chemotherapy की वजह से मुमताज की हालत और भी खराब हो गई थी, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और इलाज करवाया। अब वो पूरी तरह से ठीक हैं। Lisa Ray. Bollywood actress Lisa Ray भी कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी को पछाड़ चुकी है। इलाज के दौरान chemotherapy के कई चरणों और असहनीय दर्द से गुजरने के बावजूद लीजा ने मौत से लड़ने का जज्बा कायम रखा। chemotherapy के कारण लीजा के लंबे बाल भी जाते रहे, लेकिन मीडिया में छपी बिना बालों की तस्वीरों में भी लीजा मुस्कुराते हुए नजर आई। कैंसर के इलाज के दौरान लीजा लगातार अपने ब्लॉग के जरिए अपने अनुभवों के बारे में लोगों को बताती रही और कैंसर से हिम्मत से लड़ने का हौसला भी देती रही।